गुड आफ्टरनून गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Prime Teams में। दिन का दूसरा वीडियो RCB वर्सेस MI की बात करेंगे। इससे पहले जिसने फर्स्ट मैच का वीडियो नहीं देखा है, जो साढ़े तीन बजे है CSK वर्सेस KKR, वो चैनल पे अपलोडेड है, पहले जाके वो देख लो, फिर इस वीडियो पे आना, ठीक है। इस वीडियो की स्टार्टिंग में बात करने से पहले गिव अवे क्वेश्चन हर बार की तरह इस वीडियो में भी है, वो एंड में आएगा। सही आंसर दोगे तो आपको जैसा टेलीग्राम पे पता है विनर्स अनाउंस हो जाते हैं, अमाउंट जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया जाता है आपके नाम के साथ। आ, तो ये चीज़ें आपके साथ हो जाएगी, बस आंसर सही देना है आपको, और आंसर देने के कुछ क्राइटेरिया हैं जो मैं आपको एंड में बता दूंगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना क्यों ज़रूरी है, final teams plus Australia women's versus India women's की जो टीम चल रही है उसकी Final Teams मैं आपको दे रहा हूँ, और टीम्स जो है तबाही मचा रही है एज ऑलवेज, आप देख सकते हो। यहाँ पे सी वी सी मुस्तफिजुर रहमान, नॉर्किया रबाड़ा, अक्षर पटेल सब थे। यहाँ पे रवि बिश्नोई हमारे जो ट्रम्प थे सेकेंड इनिंग में स्पिनर हमेशा काम आता है। ये सारी बेसिक बेसिक चीज़ों के साथ टीम बनाई थी और रिजल्ट बहुत कमाल जा रहे हैं। आ, जितने भी मुझे तो याद नहीं कि अभी एक भी मैच हमारा खराब गया हो सेकंड फेज आईपीएल में, ठीक है। आ, ये चीज़ें भी आपको करनी है, आपको भी कंटिन्यूसली विन करना है तो आपको टेलीग्राम चैनल पे आना पड़ेगा, जिसकी लिंक कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आप एक नए मेंबर हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, बहुत काम की वीडियोस आपके लिए हमेशा आती रहती है, ठीक है। आ, कब है ये मैच? ये मैच है साढ़े सात बजे। वेन्यू कौन सा है? ये है दुबई। दुबई का मैच है। यहाँ पे दो तीन दिन पहले मैच हुआ था, उन मैचेस को भी अपन डिस्कस करेंगे। वेदर देख लेते हैं, thirty two degree Celsius clear weather है। बारिश के एज ऑलवेज दुबई में कोई चांसेस नहीं है, दुबई में बारिश की कोई जगह नहीं है। तो कोहली वर्सेस रोहित शर्मा क्या हो सकता है, देखते हैं। पहले अपन वेन्यू डिस्कस कर लेते हैं। वेन्यू पे 94 मैचेस हुए हैं, चेस करने वाली टीम को हमेशा थोड़ा फायदा रहा है। एवरेज स्कोर 160 होता है, लेकिन ये विनिंग स्कोर नहीं है, एवरेज स्कोर है, ठीक है। स्कोरिंग पैटर्न बिलो डेढ़ सौ बहुत सारे स्कोर देखे गए, लेकिन जो अच्छा स्कोर माना गया वो 150 से 190 के बीच माना गया। अगर 150 बना रहे हो तो आप फाइटिंग टोटल दे रहे हो, अगर आप 190 बना रहे हो तो आप एडवांटेज ले रहे हो जो है अपना स्कोर डिफेंड करने का। रिसेंट आईपीएल मैचेस जो हुए इस वेन्यू पे दो हज़ार इक्कीस में, उसकी बात करेंगे। उससे पहले वेन्यू रिकॉर्ड्स देख लेते हैं। वेन्यू पे नौ मैचेस खेले एमआई ने और छः हारी है, सिर्फ तीन जीती है। वहीं आरसीबी की बात करोगे तो नौ मैचेस खेले, पाँच जीती है और चार हारी है। ऑन एन एवरेज ये एक सौ चौवन रन बनाते हैं इस वेन्यू पे, ऑन एन एवरेज ये एक सौ पचास रन बनाते हैं इस वेन्यू पे। तो ये दोनों टीमें ऑब्वियसली ग्राउंड पे आपको दिख रहा है आरसीबी जो है ज़्यादा बेटर कर रही है। अब दोनों ही टीम से कौन सा बैट्समैन जो इस वेन्यू पे खेलना पसंद करता है, जो हाईएस्ट स्कोरर है ना इस वेन्यू का, वो आपको चौंका के रख देगा, वो है रोहित शर्मा, ठीक है। चौंकाने वाली बात नहीं है, चौंकाने वाली बात इतनी थी कि मुझे लगा कोहली होंगे, आ, लेकिन ऐसा नहीं है। रोहित शर्मा ने पांच मैचेस खेले इस वेन्यू पे, तीन सौ सत्रह रन के साथ ताबड़तोड़ इनिंग खेली है, एक हंड्रेड लगा चुके हैं इस वेन्यू पे। ये ओडीआई के रिकॉर्ड्स हैं, आईपीएल के दिखाऊंगा तो डबल शॉक हो जाओगे, ठीक है। तिरसठ के एवरेज के साथ खेलते हैं ओडीआई पे। अब ज़रा आईपीएल पे आते हैं। आईपीएल में सात मैचेस खेले हैं रोहित शर्मा मोटू ने, एक अड़तीस रन बनाए, ठीक है, टोटल, और जो हाईएस्ट रहा वो अड़सठ का रहा, और जो रन्स पर मैच रहे इनके वो सिर्फ बीस पे आके लुढ़क जाते हैं आईपीएल में। अब वहीं आईपीएल पे रन मशीन विराट कोहली के रिकॉर्ड्स देखते हैं, नौ मैचेस खेले, ढाई सौ बनाए, तीस रन पर मैच के हिसाब से बनाते हैं, हाईएस्ट इनका नाइन्टी का है। तो ऑब्वियसली आईपीएल की बात करोगे तो कोहली बैटर कर रहे हैं, ओडीआई की बात करोगे तो शर्मा बैटर कर रहे हैं, ये दोनों अपनी टीम के लिए batsman. Quinton de Kock IPL में अच्छा करें, इस वेन्यू पे दो सौ अट्ठारह बना चुके हैं। किरण पोलार्ड ने पीएसएल में इस वेन्यू पे अच्छा किया, दो सौ सत्तर बना चुके हैं। ऊपर से देखोगे कायरन पोलार्ड ने दो सौ ग्यारह आईपीएल में भी बनाए हैं, यहाँ से देख लो दो सौ चौवालीस बना है यहाँ से ग्लेन मैक्सवेल ने, जिनको ये वेन्यू पसंद है। सिनेरियो क्या है, वही सिनेरियो जो रोहित शर्मा के साथ था। ओडीआई में है ये रन, आईपीएल में सिर्फ चौहत्तर बनाए इस वेन्यू पे आठ इनिंग्स में। और ऊपर चलोगे तीन सौ रन एबी डिविलियर्स, इन्होंने अच्छा किया इस वेन्यू पे, बहुत बढ़िया खेलते हैं ये, और कोहली ये इस वेन्यू पे खेलना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। देव पडिक्कल सात मैचेस में दो सौ पाँच रन तीस के एवरेज के साथ ये खेलते हैं। कोहली, पडिक्कल, एबीडी आरसीबी की तरफ से। एमआई की तरफ से बात करोगे तो रोहित शर्मा, कायरन पोलार्ड और क्विंटन डिकॉक, ये तीन तीन बैट्समैन हैं जो इस वेन्यू पे यानी दुबई के स्टेडियम में खेलना पसंद करते हैं। बॉलर्स की बात करोगे आ, तो विकेट्स लिए हैं बारह बुमराह ने, बारह ही लिए हैं बोल्ट ने, और तेरह विकेट लिए हैं चहल ने। ये तीनों हैं जो आ, इस वेन्यू पे बॉलिंग डालना जिनको पसंद है। बाकी छोटे मोटे विकेट्स की बात करोगे तो कुल्टर नाइन के पास पाँच है, पाँच है चावला के पास, आठ है बुमराह के पास ओडीआई में दो, तो तीन ही बॉलर है जो इस वेन्यू पे अच्छा करें, नाम आपके सामने है, बैटिंग से बता दिए। अब और बॉलर्स अगर आपको देखने तो बारह जसप्रीत बुमराह के आईपीएल और ओडीआई के दोनों के बता दिए, युजवेंद्र चहल के भी मैंने आपको बता दिए, हाँ तो सेम है, ठीक है। तो तीन बॉलर्स मैंने आपको बता दिए, छह बैट्समैन मैंने आपको बता दिए जो वेन्यू पे अच्छा कर रहे हैं। तो टोटल नौ प्लेयर अपने निकल के आ रहे हैं वेन्यू वाले सेक्शन से। अब अपन प्लेइंग इलेवन और हेड टू हेड वाले सेक्शन की तरफ चलते हैं। आरसीबी से स्टार्ट करते हैं। देवदत्त पडिक्कल और विराट कोहली ओपन कर रहे हैं और लास्ट मैच में दोनों ने ही बढ़िया फॉर्म दिखाया। विराट ने 53 बनाए, पडिक्कल ने 70 बनाए। पडिक्कल और विराट वेन्यू पे भी अच्छा कर रहे हैं, ये ध्यान देने वाली बात है। भरत को जो है नीचे शिफ्ट किया गया था, क्यों? क्योंकि स्टार्ट दोनों ने अच्छा किया था, प्रमोट किया गया था एबी डिविलियर्स को, फिर प्रमोट किया मैक्सवेल को। अनफॉर्चुनेटली दोनों ही नहीं चले। मैक्सवेल ने बनाए ग्यारह, डिविलियर्स ने बनाए बारह। मैक्सवेल को लेकिन एक विकेट ज़रूर मिला था। विकेट क्यों मिला था मैक्सवेल को, बॉल क्यों डलवाई थी? क्योंकि सामने थे लेफ्टी, ठीक है, लेफ्टी बैट्समैन थे सामने सीएसके के मोइन अली, इस वजह से उनको बॉल डलवाई थी और मैक्सवेल को विकेट मिल गया। वैसा सिनेरियो आज भी हो सकता है, क्यों? क्योंकि सामने लेफ्ट हैंडर्स हैं, अच्छे खासे हैं, खासकर ओपनिंग पेयर में ही एक लेफ्ट हैंडर है क्विंटन डिकॉक, बीच में आएगा ईशान किशन, फिर आएंगे क्रुणाल पांड्या। तो मैक्सवेल अगर डिविलियर्स दोनों में से कोई एक चॉइस दी जाए तो देखो भाई बैटिंग से डिविलियर्स अच्छा कर रहे हैं वेन्यू पे भी और हेड टू हेड में भी अच्छा करते हैं। तो टॉप पाँच में से अभी के लिए जो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है वो देव पडिक्कल, विराट कोहली और मैक्सवेल डिविलियर्स में से हमेशा एक प्रेफर करता हूँ अभी के लिए डिविलियर्स, ठीक है। टॉप पाँच की बात हो गई। मिडिल ऑर्डर और बॉलिंग सेक्शन में आओगे तो नवदीप सैनी को खिलाया गया था लास्ट मैच में, बॉल फास्ट करते हैं और सिर्फ वही करते हैं, बाकी विकेट्स नहीं लेते। लास्ट चार मैचेस में बिल्कुल भी बैट्समैन को परेशानी नहीं दी है। शहबाज या फिर रजत पाटीदार को ला सकते हैं, एक एक्स्ट्रा बैट्समैन जो आरसीबी की कमजोरी दिख रही है वो भरने के लिए रजत पाटीदार को ला सकते हैं आ, या फिर शहबाज को ला सकते हैं जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करके दे सकते हैं। वनिंदु हसरंगा की जगह टिम डेविड जो है खेल खेले थे लास्ट मैच, तो टिम डेविड खेले ही थे, उनकी जगह कौन आ सकता है? दुष्मंत चमीरा, एक फास्ट बॉलर। क्यों? अगर आप यहाँ से नवदीप सैनी को कम करोगे तो आपको एक फास्ट बॉलर लेना पड़ेगा और वो फास्ट बॉलर है दुष्मंत चमीरा। काइल जेमिसन को भी लाने की एक टेम्पटेशन हो सकती है, या तो टिम डेविड खेलेंगे या तो काइल जेमिसन खेलेंगे, इधर से हसरंगा या चमीरा में से कोई एक खेलेगा, सैनी और शहबाज में से एक खेलेगा, ठीक है, ये है। बाकी जो खेलेंगे ही खेलेंगे उनके नाम आपके सामने, हर्षल पटेल लास्ट मैच में दो विकेट लिए, सिराज और चहल ये तीनों खेलेंगे। इनमें से इंपॉर्टेंट मैं आपको बताता हूँ, फर्स्ट बॉलिंग डाले तो हर्षल पटेल और सिराज ले लेना, सेकंड बॉलिंग डाले तो सिराज और चहल ले लेना। सेकंड इनिंग में बॉल डाले और हसरंगा खेल रहे हैं तो मैं चहल और हसरंगा दोनों को लूंगा। प्रेफर क्या करूंगा, सेकंड इनिंग में स्पिन, जो बैट्समैन है ना सामने एमआई के, वो स्पिन थोड़ी सी वीक खेलते हैं। आपने लास्ट मैच में भी देखा होगा नारायण को विकेट्स मिले थे, वरुण चक्रवर्ती जो है उनको विकेट नहीं मिले थे, लेकिन काफ़ी इकोनॉमिकल बॉल डाली थी, तो स्पिनर मैं दोनों लेने की कोशिश करूंगा फिर। बाकी मुझे लगता नहीं कोई चेंज होगा आरसीबी की तरफ। मुंबई इंडियंस की तरफ चलोगे तो जो इनके प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन है, Rohit Sharma Quinton de Kock open कर रहे हैं, वन डाउन आ रहे हैं सूर्या, फिर आ रहे हैं किशन और पोलार्ड। यह है इनका टॉप फाइव। डिकॉक अच्छे फॉर्म में है, लास्ट मैच में भी दिखा है, रोहित शर्मा आते ही रन बनाए, तैंतीस रन बनाए अपनी टीम के लिए। सूर्य टच में नहीं है और लोग अब इनको जो है थोड़ा सा इग्नोर करने की कोशिश करेंगे, आप बिल्कुल भी मत करना। क्यों? आरसीबी पसंद है इनको, आरसीबी के अगेंस्ट खेलना, हेड टू हेड में बताऊंगा उस चीज़ के बारे में भी। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करोगे मेरे लिए तो शर्मा, डिकॉक और यादव ये टॉप तीन के टॉप तीन रहेगा। बैटिंग फर्स्ट करते हैं तो मैं पोलार्ड को भी हमेशा प्रेफर करता हूँ, जो पुराने सब्सक्राइबर्स हैं उनको पता है, ठीक है। बाकी सौरभ तिवारी है, कृणाल पांड्या है, राहुल चहर है, जसप्रीत बुमराह है। कृणाल पांड्या के इस मैच में बॉलिंग से बहुत इंपॉर्टेंट रो, रोल जो है वो हो सकता है। जसप्रीत और एडम मिलने और ट्रेंट बोल्ट है इनके फास्ट बॉलर्स के ऑप्शंस, ठीक है। फर्स्ट बॉलिंग डालेंगे तो तीनों के तीनों लूंगा, सेकंड बॉलिंग डालेंगे तो बुमराह प्लस चहर ये कॉम्बिनेशन में ट्राई कर लूंगा, या फिर बुमराह बोल्ट प्लस चहर, इन तीनों का कॉम्बिनेशन ट्राई करूंगा, ठीक है। पांड्या ऑलराउंडर सेक्शन से हमें लेना ही है, पांड्या मिस मत कर देना इस मैच में। तो इलेवन दोनों की साइड की खत्म हो जाती है। हेड टू हेड की तरफ चलते हैं। हेड टू हेड में आपको दिखेगा कि एमआई जो है आगे है आरसीबी से, जहां सत्रह मैचेस जीते हैं एमआई ने, आरसीबी सिर्फ ग्यारह जीत पाई है। उन मैचेस लास्ट पांच मैचेस में क्या हुआ है उसकी समरी की तरफ अपन चलते हैं, ठीक है। एक मैच जो आरसीबी ने जीता है आ, उसकी बात करोगे तो ये था, इस ही सीजन था आ, फर्स्ट फेज में एमआई ने बनाए थे बैटिंग फर्स्ट करके 159 रन थे लिन के, यादव के, हर्षल पटेल के पांच विकेट थे, जेमिसन का एक विकेट था। आरसीबी ने चेस कर लिया। एबी डिविलियर्स, मैक्सवेल दोनों ने अच्छा किया, बुमराह और मार्को जेनिसन को विकेट मिले थे। दूसरे मैच की बात करोगे आरसीबी ने यहाँ पहले बैटिंग करी, एक सौ चौंसठ बनाए, फिर से चेज हो गए। रन किसके दिख रहे हैं? पड्डिकल के दिख रहे हैं। बुमराह के तीन विकेट, पोलार्ड का एक विकेट। एमआई की तरफ से फिर से सूर्या के रन, ईशान के रन, सिराज और चहल सेकंड इनिंग में बॉल डालें तो विकेट्स, ठीक है।
चीज़ें नोट करते जाना जो मैंने आपको ऊपर बताई है और यहाँ पे कंपेयर करते जाना कि वो चीज़ें मिल रही हैं या नहीं। आरसीबी पहले बैटिंग करी दो सौ एक बनाए, डिविलियर्स के रन थे बैटिंग फर्स्ट करते हुए, पड्डिकल, बोल्ट और चहर के विकेट थे। अब एमआई चेस करने आया और टाई अप कर लिया और फिर सुपर ओवर में जो है आरसीबी जीत गया। एमआई की तरफ से किशन के रन थे, पोलार्ड के रन थे, ईसर उड़ान और वॉशिंगटन दोनों ही नहीं खेले, उनकी बात नहीं करते, ठीक। उससे पहले आरसीबी ने पहले बैटिंग करी, एक सौ इकहत्तर बनाए, डिविलियर्स के फिर से बैटिंग फर्स्ट करते हुए रन है, मोइन अली के रन है, मुंबई चेस करने आया, क्विंटन डिकॉक के रन है, हार्दिक पांड्या, मोइन के विकेट थे, चहल के दो विकेट। तो मोइन तो खैर आप सीएसके के पास चले गए, इनकी बात नहीं करते। तो आपको जो है तीन चार नाम दिखे होंगे जो कंटिन्यूसली आ रहे थे। ए बी डिविलियर्स उनमें से एक थे, जसप्रीत बुमराह थे, सूर्य कुमार यादव थे, क्विंटन डिकॉक आपको उतने नहीं दिखेंगे, युजवेंद्र चहल आपको दिखेंगे बहुत बार। तो यही नाम है जो अच्छा कर रहे हैं, ठीक है। आप ओवरऑल मैचेस की देखोगे, ये लास्ट चार पांच मैचेस की समरी मैंने आपको बताई। ओवरऑल अट्ठाईस मैचेस हुए इनके बीच, अट्ठाईस के अट्ठाईस मैच अगर आप काउंट करके देखोगे कौन ज़्यादा रन बना रहा है, तो सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले आपको दिख रहे हैं मिस्टर थ्री सिक्सटी। एम आई के अगेंस्ट खेलना पसंद है इनको, सात सौ चौबीस रन बना चुके हैं तीस रन पर मैच के हिसाब से पहले। दूसरे हैं अपने आ, नीचे आओगे फाइव फोर्टी फोर रन के साथ आपको पोलार्ड दिखेंगे, कोहली आपको दिखेंगे, शर्मा आपको दिखेंगे सात सौ सोलह रन के साथ। कोहली की बात करोगे छः सौ सत्तर रन के साथ ये दिखेंगे। मैं सर्कल करते जा रहा हूँ, वो प्लेयर्स आपके लिए हेड टू हेड से इंपॉर्टेंट है। मैक्सवेल ये चार हो जाए और ए बी डिविलियर्स पाँच, ठीक है। तो मैक्सवेल, डिविलियर्स, कोहली इस तरफ से, उस तरफ से शर्मा, पोलार्ड और सूर्य कुमार यादव की अगर आपको यहाँ पर रिकॉर्ड दिख रहा है, ये रहे चौदह मैचेस में दो सौ इक्यावन रन ये बना चुके हैं, ठीक है। तो ये पाँच छः बैट्समैन है जो हेड टू हेड में अच्छा कर रहे हैं बैटिंग से। बॉलिंग से देखोगे तो फोर्टीन विकेट्स लिए हैं हर्षल पटेल ने, इक्कीस विकेट लिए हैं जसप्रीत बुमराह ने, उन्नीस लिए हैं चहल ने, उन्नीस लिए हैं पीयूष चावला ने जो खेल नहीं रहे, दस लिए हैं ट्रेंट बोल्ट ने, ग्यारह लिए हैं पोलार्ड ने। तो बॉलर्स और बैट्समैन में बहुत क्लियर कट है, बहुत अच्छा मैच हो सकता है। अब क्रेडिट का इशू तो ऑब्वियसली आएगा, 11 Challengers एक तोड़ है आपके पास उस चीज़ का जो आप कर सकते हो। प्लेयर्स जो है हमारे बहुत अच्छे से सॉर्ट हो गए, ड्रीम इलेवन टीम देखते हैं उस बेसिस पे क्या बन रही है, ठीक है। मैक्सवेल लिया है, कोहली लिया है, पड्डिकल लिया है। मैक्सवेल मैक्सवेल की जगह मैं किसको प्रेफर करता हूँ, आप हमेशा से जानते हो, A B de Villiers head to head में हाईएस्ट रन गेटर है, मैं आज भी उन्हें प्रेफर करूँगा क्योंकि मैं ड्रीम इलेवन पे नहीं खेलता हूँ। क्रेडिट देखो मेरे पास नहीं बचे थे, पॉइंट फाइव क्रेडिट चाहिए अगर आपको मैक्सवेल की जगह डिविलियर्स लेना है तो वो चीज़ 11 Challengers पे हो जाएगी। अभी के लिए एडजस्ट करके जो टीम बनाई उसमें ये तीन लिए हैं, दो बॉलर जो अच्छा कर रहे थे चहल और सिराज, इन दोनों को लिया है, ठीक। अब एमआई की तरफ से देखोगे तो शर्मा, यादव और डिकॉक लिया, कृणाल पांड्या लिया, जसप्रीत बुमराह और राहुल चहर को लिया है। ये चीज़ अब मेरे पास क्रेडिट होते तो मैं क्या करता वो चेंजेस मैं आपको बता देता हूँ। पहला बता दिया मैक्सवेल की जगह एबीडी ले लेता, दूसरा चहर की जगह आ, मैं ले लेता किसको, ट्रेंट बोल्ट को, ये चेंज हो जाता। प्लस आप एक चीज़ इसमें और कर सकते हो, अगर आपको मैक्सवेल डिविलियर्स दोनों ही नहीं लेने, ठीक है, और एमआई पहले बैटिंग कर रही है तो आप पोलार्ड को ज़रूर ट्राई कर लेना। अगर स्मॉल लीग में नहीं कर रहे हो ना, स्मॉल लीग में रिस्क नहीं लेना है, तो एक ग्रैंड लीग टीम में पोलार्ड को सीवीसी बना के छोड़ देना और वो उस ग्रैंड लीग टीम में ना एमआई का टॉप ऑर्डर ड्रॉप कर देना, ये चीज़ आप कर देना, ठीक।
11 Challengers की बात करोगे तो यहाँ क्रेडिट का इशू नहीं था, यहाँ पे देख लो भाई बराबर टीम बनी है। पड्डिकल, कोहली, डिविलियर्स, ये तीनों लेने थे जो हमें तीनों को ले लिया। हर्षल पटेल, युजवेंद्र चहल, इन दोनों को ले लिया। बुमराह, बोल्ट यहाँ से ले लिया, कृणाल पांड्या ले लिया और ये तीनों बैट्समैन जो चाहिए थे ले लिए। सीवीसी की बात करोगे तो शर्मा और कोहली को बनाया है, आप इंटरचेंज कर सकते हो। मैंने ये सिनेरियो रख के बनाया क्योंकि आरसीबी का जो बॉलिंग लाइनअप है ना वो कंपैरेटिवली एमआई के बॉलिंग लाइनअप से वीक है। अब मैं ऐसे नहीं कह रहा कि विराट कोहली वीक बैट्समैन है, बुमराह और बोल्ट के सामने रन बनाना ऑब्वियसली डिफिकल्ट होगा, तो मैंने कोहली को वीसी कर दिया है और रोहित शर्मा को सी कर दिया है। ठीक है, आप इंटरचेंज कर लेना अगर आपको लगता है कि कोहली ज़्यादा रन बनाएंगे शर्मा से। इन दोनों में ही है जो ज़्यादातर चीज़ें रहेंगी। बाकी क्विंटन डिकॉक एक पॉपुलर चॉइस है वाइस कैप्टनसी की, आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे आप एक चीज़ और कर सकते थे जो ड्रीम इलेवन में आप नहीं कर पाते थे कि सिराज की जगह हर्षल पटेल जो हेड टू हेड में अच्छे खासे विकेट ले रहे हैं उनको मैं ले पाया हूँ यहाँ पे। अगर आप ये चीज़ ड्रीम इलेवन पे करोगे तो नहीं हो पाएगा, क्रेडिट का इशू उधर भी आ जाएगा। ठीक है, टीम की बात कर ली, अब हो क्या सकता है, मैंने ये सिनेरियो क्या रखा है, मैंने अभी इवन सिनेरियो बनाया है, ऐसा कुछ नहीं सोचा है कि बॉलिंग फर्स्ट या बॉलिंग सेकंड, दोनों ही टीम से सारे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स मैंने आपको देने की कोशिश करी है। Final teams मैं आपको टॉस के बाद की जो होगी वो टेलीग्राम पे दे दूंगा। अब बारी आती है गिव अवे क्वेश्चन की। गिव अवे क्वेश्चन ये है, आपको बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछूंगा, आपको ये बताना है युजवेंद्र चहल कितने विकेट लेंगे, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन आपका ये है, आपको ये बताना है आ, इस तरफ से कृणाल पांड्या कितने विकेट लेंगे। ठीक है, क्योंकि मुझे लगता है आज पांड्या परफॉर्म कर सकते हैं। इन दोनों के आपको विकेट्स बताने हैं। Hash tag R C B versus M I और हैश टैग Prime Teams जो है हमारे चैनल का नाम, ये दोनों हैश टैग यूज़ करना, फिर अपना आंसर कमेंट करना, तभी आपका आंसर जो है वैलिड माना जाएगा, कमेंट वैलिड माना जाएगा। उसके बाद आपका चैनल सब्सक्राइब होना चाहिए, वीडियो लाइक हुई होनी चाहिए, प्लस आप टेलीग्राम चैनल पर मौजूद होने चाहिए इस मैच के स्टार्ट होने से पहले, तब जो है आपका कमेंट वैलिड माना जाएगा। और आप अगर जीते हो तो आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का कैश जैसे हमारे मेंबर्स को मिलता है वैसे आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ठीक है, तो इतना ही था इस वीडियो में, होपफुली आपको सारी चीज़ें समझ आई होगी। अ, अगर नहीं आई तो एक बार और वीडियो रिवाइज कर लेना, पॉज कर करके देख लेना, हो सकता है कि मैंने कुछ मिस कर दिया आपको बताने में, क्योंकि डेटा इतना सारा है, मैं सारी चीज़ें बताने बैठूंगा तो बहुत लेट हो जाएगा। ठीक है, आप पॉज कर करके देख लेना। अब से अगर वीडियो डालूंगा तो मैं एक एक चीज़ आपको डिटेल में समझाने की कोशिश करूंगा अगर हो पाता है तो। ठीक है, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care. Give में पार्टिसिपेट करना मत भूलना, मैच के बाद Final Teams के लिए टेलीग्राम पे आना मत भूलना।